पाँच हज़ार का इनाम था Utsav credit chitfund company का रीजनल मैनेजर पकड़ा गया। जी हाँ दोस्तों, पाँच हज़ार का इनामी Utsav credit chitfund company का रीजनल मैनेजर पकड़ा गया। ये खबर 11 घंटे पहले हमारे पास ग्वालियर से आई है, जो दैनिक भास्कर में प्रमुखता से छपी है। हेलो फ्रेंड, नमस्कार और आदाब दोस्तों, मैं यूएस खान और आप देख रहे हैं एस टी न्यूज़ टीवी। जैसे कि आप जानते हैं कि हम सभी चिटफंड कंपनियों की हर एक लेटेस्ट न्यूज़ अक्सर आपको ला कर देते हैं। दोस्तों, आज जो आपके लिए बड़ी न्यूज़ लेकर आए दैनिक भास्कर से आई है। बड़ी खबर यह है कि गरीबों का पैसा हड़प कर ग्वालियर से भागी उत्सव क्रेडिट कंपनी का रीजनल मैनेजर पकड़ा गया है। उसे क्राइम ब्रांच की टीम ने गिरफ्तार किया है। पिछले नौ महीने से वह फरार चल रहा था। इसकी गिरफ्तारी पर एसपी ने पाँच हज़ार रुपये का इनाम घोषित किया था। पुलिस के मुताबिक ग्वालियर के गरीब एक हज़ार लोगों के Utsav credit cooperative society में रकम जमा कराई थी। कंपनी के अफसर और प्रतिनिधियों ने लोगों को कम समय में रकम दुगनी करने का झांसा दिया था। इस कारण कई लोगों ने तो अपने जीवन भर की पूंजी कंपनी में जमा कर दी थी। हजीरा पुलिस ने इस मामले में कंपनी के डायरेक्टर मनोरंजन राय, हरी सिंह, विनय मारकरे, प्रियंका सिंह, कमल सिलवार, रीजनल मैनेजर संजय गुज्जर, शाखा प्रबंधक नलिनी शर्मा व नलिनी शर्मा व पर एफआईआर दर्ज की गई थी। जी हाँ दोस्तों, इतने लोगों पर एफआईआर दर्ज की गई थी। मनोरंजन राय, हरी सिंह और विनय मारकरे जयपुर में गिरफ्तार हो चुके हैं, क्योंकि इन लोगों ने ग्वालियर के अलावा मध्य प्रदेश के अलग अलग शहर दिल्ली, छत्तीसगढ़, झारखंड, बिहार में भी गरीबों को ठगा था। संजय गुर्जर निवासी ग्वालियर फरार था। उस पर एसपी ने पाँच हज़ार रुपये का इनाम घोषित किया था। एसपी अमित सांगी ने बताया कि Chitfund company गिरफ्तारी के लिए अभियान चलाया जा रहा था। इसके चलते संजय को पकड़ा, पकड़ लिया। तो दोस्तों, अगर अभियान चलाया जाता है तो ये कंपनी के निवेशक कितनी आसानी से फंदे में आ जाते हैं, पकड़े जाते हैं। लेकिन जब इनके ऊपर सरकारी कोई प्रक्रिया ना ले, सरकारी इनके ऊपर कोई कार्रवाई ना करे, तो ये जो इन कंपनियों के प्रमोटर होते हैं, ये लोग अपनी यानी कि इतनी ज़्यादा निवेशकों को ठगी करते हैं कि उनका जो पाप का घड़ा होता है इतना ज़्यादा भर जाता है, जो आखिर में फूटने की कगार पर जब होता है तो ऐसे ही फूटता है जैसे कि आज पाँच हज़ार का इनाम रखा गया और उस पर ये एक कार्रवाई चलाई गई चिटफंड कंपनियों पर और वो इनके मकड़ जाल में फंस गया। तो दोस्तों, कार्रवाई होती है तो क्रिया पर प्रतिक्रिया होना अनिवार्य है। तो दोस्तों, मिलता है फिर किसी नेक्स्ट न्यू अपडेट के साथ।